नमस्कार, आप देख रहे हैं Punjab Kesari. मैं हूं आपके साथ प्राची। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का उनहत्तरवां राष्ट्रीय अधिवेशन बुराड़ी के डी डी ए मैदान में बृहस्पतिवार से शुरू हो चुका है। पहले दिन राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक, दत्ताजी डिडोलकर को समर्पित चित्रकला प्रदर्शनी का उद्घाटन और सामूहिक वंदे मातरम का गान हुआ। शुक्रवार यानी आज गृह मंत्री Amit shah यहां पहुंचे और अधिवेशन का विधिवत तरीके से उद्घाटन किया। गृह मंत्री Amit shah का संबोधन शुरू होते ही पूरे पंडाल में उत्साह बढ़ गया। अपने संबोधन की शुरुआत में वो काफी भावुक नजर आए। उन्होंने कहा कि मैं आज यहाँ राष्ट्रीय अधिवेशन के मुख्य अतिथि के रूप में काफी गौरव महसूस कर रहा हूँ। वो आगे बोले कि ये अनुभव वही व्यक्ति कर सकता है जिसकी शुरुआत राजकोट अधिवेशन में पंडाल के अंत में बैठकर हुई है और वो आज मुख्य अतिथि बनकर यहाँ खड़ा है। आइए आगे सुनते हैं Amit shah ने अपने संबोधन में क्या बोला।
भारत का समय आ गया है और हर समस्या के समाधान के लिए आज विश्व भारत की ओर आशा के साथ देख रहा है। और मैं मानता हूं कि मेरे सामने बैठे हुए युवाओं की जिम्मेदारी है कि भारत का समय जो आया है, जो परिवर्तन हुआ है, वो परिवर्तन को सातत्यपूर्ण बनाते हुए हमारी कल्पना के भारत की रचना करने की जिम्मेदारी आपकी है। आज के दिन की मैं बात करूं तो मोदी सरकार ने युवाओं के लिए ढेर सारे नए सेक्टर खोलने का काम किया है, चाहे डिजिटल क्रांति हो, स्टार्टअप क्रांति हो, इनोवेशन को प्रायोरिटी देनी हो, स्पेस सेक्टर के अंदर पॉलिसी बनाकर अनंत संभावनाओं को आगे बढ़ाना हो, सिक्योरिटी सेक्टर के अंदर डिफेंस के मैन्युफैक्चरिंग को आत्मनिर्भर बनने की बात हो, ड्रोन का सेक्टर हो, गेम्स एनिमेशन का सेक्टर हो, हर क्षेत्र में रिफॉर्म्स कर कर युवाओं के लिए ढेर सारी संभावनाएं खुली है और सिर्फ संभावनाएं नहीं खुली, इसके साथ साथ स्किलिंग और शिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन से युवाओं को वैश्विक मंच पर विश्व के युवाओं के साथ स्पर्धा कर पाए, इस प्रकार की प्रेरणा और व्यवस्था करने का काम भी भारत सरकार ने किया है। मैं मानता हूं कि इस सब के लिए आपने स्टडी कर कर अपना रास्ता तराशना है। मित्रों, आज देखें तो डिजिटल लेन देन में भारत नंबर वन है, एल ई डी बल्ब में भारत नंबर वन है, सबसे बड़ा स्वच्छता कार्यक्रम भारत ने चलाया है, दुनिया में कोरोना के सबसे ज्यादा टीके भारत ने लगाए हैं, दलहन, दूध, जूट और रेलवे इंजन के उत्पादन में भारत नंबर वन है, मोबाइल, सीमेंट, स्टील, कॉटन, चाय में दूसरे नंबर है और स्टार्टअप इकोनॉमी जो आपको सीधा स्पर्श करती है, स्टार्टअप के क्षेत्र में और मोटर व्हीकल में हम तीसरे नंबर है, बहुत जल्द ही दूसरे नंबर पर पहुंच जाएंगे।